हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आपने देखा अभी bubble उड़ाया मैंने। आज का हमारा पूरा expression ही इसी पे डिपेंडेंट है कि हम bubble कैसे बना सकते हैं और bubble और drop इन दोनों में फर्क क्या है। तो वेलकम टू द चैनल, और आज हम डिस्कस कर रहे हैं mechanical properties ऑफ fluids का अगला लेक्चर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट expression है, जिसे कहा जाता है expression for excess pressure in a liquid drop. यही expression, expression for excess pressure in liquid drop के बज-, बजाय bubble, liquid bubble करके भी आ सकता है, और जिसे कहा जाता है बेटा Laplace law. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट expression है, इसलिए कि बाकी सब expression इस चैप्टर के आपके 2021 के बोर्ड के एग्जाम के लिए क्या हो चुके हैं, कैंसिल हो चुके हैं। तो ये एक ही इंपॉर्टेंट expression बचता है और ये कंफर्म एग्जाम में आएगा, आप लिख लीजिए, ये 100% एग्जाम में expression आएगा। और ये हमारा नाइन्थ लेक्चर है। अब ये हमें शुरू करने से पहले expression थोड़ा सा बड़ा है, 4 मार्क्स का expression है, लेकिन बहुत ही इजी है। अगर आप सबको ये पता है कि work is equals to force into displacement, ये तो आपको पता है, वर्क इज इक्वल्स टू क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ये अगर आपको पता है, और अगर आपको ये पता है कि pressure is equals to force upon area, ये भी आपको पता है, और अगर आपको ये पता है कि हमने expression निकाला था D W upon D A is equals to T, T कौन सा tension, surface tension, D W that is work done, D A that is area, change in area change in work, ये तीन अगर आपको expression पता है तो ये expression जो pressure फॉर्मूला का expression है, या मैकेनिक, हम इसे mechanical properties ऑफ fluid का Laplace law कह सकते हैं, ये आपके लिए expression कुछ भी expression नहीं है। बस आपको एक टेक्निक पता होनी चाहिए कि expression कैसे सॉल्व करना है। तो समझ में आ रहा है हम क्या करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं, इस expression में जाते हैं, लेकिन इस आगे बढ़ने से पहले, expression में जाने से पहले मुझे आप सबको एक चीज बतानी है जो आप सबको पता भी है और आपको कभी-कभी उसके बारे में कंफ्यूजन भी है। मुझे आपको कहना है कि what is the difference between a drop, या हमको पढ़ना है, एंड अ bubble. Drop और bubble में फर्क क्या है? अब ड्रॉप क्या हो सकता है, देखिए मैंने पानी लिया और मैंने इस यहां पे ड्रॉप बना, जहां जब ये ड्रॉप गिरता है तब वो ड्रॉप होता है, नीचे गिरने के बाद भी ड्रॉप है, लेकिन जो गिर रहा है वो फ्री सरफेस है ड्रॉप का, है, और वो कैसा है, स्पेरिकल है। ड्रॉप कैसा होता है समझ लीजिए, मैं डायग्राम निकालूंगा तो ड्रॉप ये ऐसा होगा, स्पेरिकल होगा। और bubble, हम जब देखिए bubble बनाते हैं और मैं जब उसे छोड़ता हूं, देखिए अभी ये नीचे था, वो भी एक bubble है, देखिए तो जब मैं bubble छोड़ता हूं तो bubble का कौन सा शेप होता है? स्फेरिकल ही होता है। फिर इन दोनों में फर्क क्या है? बेसिक फर्क यह है बेटा कि ड्रॉप अंदर से पानी से भरा हुआ है, bubble के अंदर क्या है? एयर है, bubble खाली है। Bubble के दो सरफेसेस है, ड्रॉप का सरफेस कैसा है? एक ही है जो आउटसाइड सरफेस, अंदर उसके क्या है? पानी है। तो एक्सपांशन जो हो रहा है, हम expression समझने के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे? Bubble का, क्योंकि हम ड्रॉप यहां पे बना नहीं सकता उनमें, तो समझने के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे हम? Bubble का, और expression निकालेंगे किसके लिए? ड्रॉप के लिए। तो देखिए excess pressure यानी क्या होता है, जब मैं यहां पे फूंकता हूं तो क्या तैयार होता है? Bubble तैयार होता है। यानी bubble का इनसाइड pressure जो फूलने के लिए कैसा है? ज्यादा है। इनसाइड pressure ज्यादा होगा तभी तो bubble क्या होगा? फूलेगा। ड्रॉप का भी सेम है, ड्रॉप अगर यहां पे बन रहा है तो ड्रॉप का इनसाइड pressure कैसा होना चाहिए? ज्यादा होना चाहिए। यानी समझ लीजिए हमारे पास एक कोई स्ट्रक्चर ऐसा है, ये हमारा ड्रॉप है या bubble है, कुछ भी है, इसका इनसाइड pressure पी आई और ये हो गया समझ लीजिए PO, that is outside pressure. क्या होना चाहिए? पी आई ज्यादा होना चाहिए किससे? पीओ से, तभी तो अंदर से फोर्स लगेगा, तब ये क्या होगा? एक्सपांड होगा। और इस एक्सपांशन के pressure को, जैसे पी आई माइनस पीओ को, इसे कहा क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है excess pressure. क्या कहा जाता है? Excess pressure inside the liquid drop. और उसी का expression हमें क्या करना है आज, निकालना है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं bubble और ड्रॉप के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं, expression पे जाते हैं। Expression बहुत ही आसान होने वाला है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, लेकिन एग्जाम में आने वाला है, ये मैं आपको कंफर्म बोल रहा हूं। तो आगे बढ़ते हैं बेटा। तो चलिए हमारा expression शुरू करते हैं। Expression कौन सा है? Expression for excess pressure inside the liquid drop. अब समझ लीजिए ग्रीन कलर का हमारा liquid drop है जिसकी इनिशियल रेडियस कितनी है? आर है। अब इनसाइड pressure कैसा है? पी आई करके हमने क्या लिख लिया? Inside pressure of the drop. PO करके क्या लिख लिया? Outside pressure of the drop. R कैसी है? Initial radius of the drop. अब हम जब इसे एक्सपांड करने की कोशिश करते हैं, एक्सपांड करने की कोशिश करते हैं, यानी देखिए फोर्स हम इंटरनली लगाने की कोशिश करते हैं, तब क्या होगा? तो हम इजीली यहां पे कर, लिख सकते हैं कि as drop is expanding, drop कैसा है? एक्सपांडिंग है, P I is greater than क्या होगा? पीओ होगा। Therefore excess pressure excess pressure कितना बन गया हमारा? पी आई माइनस क्या बन गया? पीओ बन गया। हम expression के लिए जो कंसिडरेशन लगते हैं वो एक अलग से लिख ले, और फिर मैं ये पूछ के क्या करूंगा, expression के फॉर्मूले सेट करने की कोशिश करूंगा। हमें expression यहां से स्टार्ट करना होता है बेटा, तो आप हमेशा मेरे साथ में यहाँ पे हर एक बोर्ड जब भरेगा आप स्क्रीनशॉट लेते रहिए, हम आगे चलते जाएंगे। तो हमने excess pressure कितना कह दिया, P I minus PO. Inside pressure क्यों ज्यादा है? क्योंकि ड्रॉप क्या हो रहा है, एक्सपांड हो रहा है। अगर आउटसाइड pressure ज्यादा होता तो क्या होता, कंप्रेस हो जाता था। ड्रॉप ड्रॉप हमें कंप्रेस नहीं करना है, हमें क्या करना है, एक्सपांड करना है। तो हमारा, हम यहां पे क्या कह सकते हैं कि let radius of drop increases from R to R plus delta R. समझ में आ रहा है आपको कि पहले रेडियस कितनी थी आर, और उसके बाद में बढ़ के कितनी हो गई आर प्लस डेल्टा आर। यानी आर कैसी रेडियस हो गई, इनिशियल रेडियस, इनिशियल, और ये कैसी होगी आफ्टर एक्सपांशन। ये रेडियस कैसी होगी आफ्टर एक्सपांशन। इनिशियल रेडियस का एरिया भी क्या होगा, A one, that is area, कैसा एरिया, इनिशियल एरिया। और यहां पे होगा ए टू, ए टू कैसा एरिया होगा, एरिया आफ्टर एक्सपांशन, कह सकते हैं ना ए वन और ए टू। हमें ए वन ए टू क्यों चाहिए बेटा, क्योंकि हम इस expression से जाने वाले हैं D W upon D A is equals to T. तो हमें डी ए दैट इज क्या निकालना पड़ेगा, चेंज इन एरिया। फिर हम जाके कहा क्या निकालेंगे, वर्क डन, और फिर इस वर्क डन को फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट से कंपेयर करेंगे, खत्म expression. तो पहले तो हमें क्या करना होगा, यहां तक आना होगा कि यहां तक लिखा है, समझा है कि नहीं, समझ गए यहां तक। हमने क्या किया है, बस हमने जो हमें expression बनाना है उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन यहां पे क्या कर दी है, लिख दी है। अब हम क्या करेंगे, ए वन निकालेंगे, ए वन स्पीयर का एरिया होगा, ए टू बड़े स्पीयर का एरिया होगा, उसका डीए निकालेंगे, DA that is change in area, फिर वर्क डन, और फिर दो वर्क डन को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, हमारा expression क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। Expression एक बार फिर से स्टार्टिंग से लेते हैं। Free free surface of drops और बबल्स आर ऑलवेज स्फेरिकल, ये स्फेरिकल होते हैं। PI that is inside pressure of the drop, PO that is outside pressure. हम ड्रॉप कंसीडर कर रहे हैं बेटा, ड्रॉप को एक ही सरफेस होता है जो आउटसाइड है, वह इनसाइड pressure कौन लगा रहा है, मॉलिक्यूल्स लगा रहा है ना, उसके अंदर भी तो पानी भरा है। तो that is the structure. R it is the radius of the drop. As drop is expanding, PI is greater than PO, so excess pressure can be indicated as PI minus PO. तो let radius of the drop increases from R to R plus delta R. Initial R के टाइम पे एरिया कितना था, A one, R plus delta R के टाइम पे एरिया कितना था, ए टू। आ गया समझ में? तो अब मैं क्या करता हूं, ये पूछता हूं और हम expression की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए expression की तरफ जाते हैं।
अब आप क्या कीजिए, इसे लिख लीजिए ताकि इसके आगे हम A one A two find out करके expression की तरफ और फॉर्मूला की तरफ जाएंगे। आपको क्या करना होता है बेटा, जब expression आएगा तो यहां से हमें लिखना है पूरा। तो ये हमने राइटिंग मटेरियल यहां पे लिख दिया है। आ रहा है समझ में? लिखिए कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं। मैं क्या करता हूं, expression आपके साथ ही सॉल्व करता हूं ताकि आपको समझ में आ जाएगा। तो आप क्या कर, कंसीडर कर रहे हैं, ए वन कंसीडर कर रहे हैं। आप ये याद ध्यान में रखिए हमेशा, हमें D W upon D A is equals to T, that is D W is equals to T multiplied by D A, ये हमारा पहला इक्वेशन होगा। और D W is equals to force into displacement कितनी हो गई, डेल्टा, ये हमारा दूसरा इक्वेशन होगा। हम इन दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, दोनों वर्क डन कैसे है, सेम। या क्या समझ में? तो अभी हम क्या निकाल रहे हैं, डी ए निकाल रहे हैं। तो A one that is initial area कितना हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर। क्यों four pi R square, sphere है बेटा, आया समझ में? तो A one that is initial area. फिर हम निकालेंगे A two that is area after expansion. Area कैसा, एरिया आफ्टर एक्सपांशन। तो क्या बन गया बेटा हमारा, तो ए टू हम करेंगे फाइनल एरिया लिख देते हैं। ए टू कैसा हो गया, फाइनल एरिया, और वो बन गया फोर पाई। अब आर कैसी इसकी, आर प्लस डेल्टा आर, उसका क्या हो गया, स्क्वायर। अब आर प्लस डेल्टा आर का स्क्वायर, यहां पे एक्सपांशन का फॉर्मूला लगा एक A plus B bracket square, यानी क्या होगा, A two is equals to four pi in bracket expansion होगा बेटा इसका, क्या बनेगा, R square plus twice R delta R plus delta R का स्क्वायर। बन गया एक्सपांशन का फॉर्मूला। फोर पाई ब्रैकेट के बाहर है, फोर पाई ब्रैकेट के अंदर कैसे जाएंगे, मल्टीप्लीकेशन को जाएंगे। ए टू, अभी ए टू ही निकल रहा है, A two is equals to क्या बन गया, four pi R square plus eight pi R delta R plus four pi delta R square. ये हो गया हमारा ए टू बन गया, बन गया हमारा ए टू। बट हम यहां पे क्या कह सकते हैं कि ये जो डेल्टा आर की टर्म है ये बहुत ज्यादा कैसी है, बहुत ज्यादा छोटी टर्म है, बहुत ज्यादा कैसी है, छोटी टर्म है। तो इसे हम लेके जाने से पहले यहीं पे हम उसे क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। But delta R is very small, delta R कैसा है, वेरी वेरी स्मॉल है। So we can get that A two is equals to four pi R square plus eight pi R into delta R. ये बन गया हमारा ए टू अलग से। अब आप कहेंगे ये डेल्टा आर स्क्वायर कहां पे गया, ये तो, ये तो निग्लेक्ट हो गया ना बेटा फिर, क्योंकि टर्म कैसी है, वेरी वेरी स्मॉल है। अब ये डेल्टा आर क्यों निग्लेक्ट नहीं है, क्योंकि इस टर्म में आर प्रेजेंट है, उस टर्म में आर प्रेजेंट है, इसलिए हम उसे निग्लेक्ट नहीं कर सकते। तो हमारे पास ए वन भी आ गया, हमारे पास ए टू भी आ गया। तो we can say that change in area, change in area कैसे निकलेगा? डी ए, डी ए कैसा होता है? A two minus A one, D A निकालना था ना, तो change in area that is A two minus A one कितना मिलेगा? ए टू कितना है? फोर पाई, ए टू कितना है? Four pi R square plus eight pi R delta R minus, sign कौन सी लगेगी? माइनस, क्या बनेगा? Minus four pi R square. Four pi R square, four pi R square क्या हो गए? कैंसिल। तो बचा हमारे पास डी ए मिल गया, D A is equals to कितना मिल गया? Eight pi R into delta R. ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर वन। तो हमें डी ए मिल गया। अब इसे निकाल सकते हैं हम in terms of work done. इसे हम वर्क डन के लिए हमारे लिए पास यूज कर सकते हैं। तो हम क्या लिखेंगे अब? So work due to surface tension, so work done due to surface tension can be represented as, work done क्या लिखेंगे बेटा हम? D W upon D A is equals to क्या लिखा हमने? टी। टी क्या है? टी यहां पे लिख देते हैं हम सरफेस, क्या लिख लिया है? Surface tension. स्टेप बढ़ ली तो भी टेंशन नहीं लेना कभी। D W is equals to T multiplied by क्या बन गया? डी ए बन गया। और हमारा expression डी डब्ल्यू तो हमें निकालना था, D W is equals to T multiplied by इधर क्या आ गया? Eight pi R delta R. ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन आ गया बेटा, जिसे हम इक्वेशन नंबर क्या कह देते हैं? ए कह देते हैं। सम-, समझ लीजिए ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर ए, यानी हम यहां तक तो पहुंच गए। अब सिर्फ क्या करना है, बड़ा काम हो गया। अब हमें सिर्फ करना क्या है कि इस वर्क डन को हमें कंपेयर करना है work done with force into displacement से। अब फोर्स तो हम निकाल ही सकते हैं, फोर्स का formula pressure is equals to force upon area, force is equals to pressure into area into delta R, ऐसा लगेगा वो, बहुत ही आसानी से। अब आप कहेंगे force is equals to mass into acceleration क्यों नहीं निकालना है? अरे मास इंटू एक्सेलरेशन है कहां पे? यहाँ पे मोशन हो ही नहीं रही, तो प्रो-, pressure के टर्म्स में ही हमें क्या निकालना पड़ेगा? फोर्स निकालना पड़ेगा। आ रहा है समझ में कुछ? तो यहां तक कैसे पहुंच गए एक बार वो देख लीजिए फिर से। ए वन निकाल लिया था, ए वन कैसा एरिया था, मैं अब की बार पूछना ना पड़े इसलिए छोटा छोटा लिखा है, ये मुझे लेके नहीं जानी है किधर। तो A one that is initial area, A two कैसा एरिया है? फाइनल एरिया। एक ही expression लेने वाले बेटा हम, लेकिन चार मार्क के लिए आता है। तो ए टू हमने निकाल लिया, ए टू का रेडियस भी कैसा था? आर प्लस डेल्टा आर, थोड़ा सा बड़ा रेडियस था, उसको एक्सपांड कर लिया। सब कॉमन सेंस की चीजें की, तो एक्सपांड कर लिया। फोर पाई अंदर कैसे गए? मल्टीप्लीकेशन को गए, तो अंदर क्या गया? ए टू की वैल्यू चली गई। डेल्टा आर कैसा है? वेरी वेरी स्मॉल है। सो हम यहां पे कह सकते हैं कि क्या कर लिया, delta R क्या कर दिया है, निग्लेक्ट कर दिया है। तो डेल्टा आर की टर्म निग्लेक्ट कर दी है। कौन सी टर्म, सिर्फ ये एक टर्म, इसमें आर था इसलिए वो टर्म कैसी हो गई, बच गई। इससे डीए निकाला, डीए क्या था, A two minus A one था, तो हमारा डीए मिल गया एट पाई आर डेल्टा आर। तो work done in terms of surface tension हमें मिल गया dW is equals to T eight pi R into delta R. हम यहां पे क्या लिख सकते हैं कि दिस वर्क डन, देखिए शांति से लिखेंगे, this work done is equal to work done by force on displacement, on displacement, sorry यहां पे नीचे ही लिख लेता हूं क्योंकि हमें जरूरत पड़ेगी, on displacement of delta R लिख सकते हैं ना। This work done is equal to the work done by force of force on displacement on delta R. Therefore, therefore force, therefore हम यहां पे क्या निकालेंगे, वर्क डन ही निकाल लेंगे बेटा, एक minute. Therefore work done by force and displacement is, it can be given by dW is equals to excess force into delta R. Delta R कैसी हो गई हमारी, डिस्प्लेसमेंट हो गई। आ गया समझ में? तो हम क्या लिखे रहे हैं यहाँ पे, dW is equals to excess force कितना है, F, F into क्या है, डेल्टा R। अब दूसरा काम हमें लग गया, क्या निकालना, F निकालना है। तो F निकालने के लिए for excess force we can write pressure is equals to कैसा, फोर्स अपॉन क्या है, एरिया है। तो pressure is equals to, pressure कैसा है, excess pressure है, excess pressure is equals to excess force upon area. तो हम लिख सकते हैं pressure की वैल्यू कितनी लिख दी हमने, P I minus PO, force कितना है एफ अपॉन एरिया कितना है फोर पाई आर स्क्वायर। ये कैसे लिख लिया बेटा, pressure की वैल्यू अब कितनी हो गई हमारी excess pressure की, पी आई माइनस पीओ हो गया, एफ तो excess pressure है समझ लीजिए, और एरिया कौन से एरिया पे लगा था, इनसाइड एरिया पे लगा था ना, तो एरिया कितना लिख लिया फोर पाई आर स्क्वायर। तो एफ की वैल्यू हमारे लिए बन गई बेटा एफ इज इक्वल्स टू कितना, P I minus PO multiplied by कितना, फोर पाई आर स्क्वायर. ये बन गया हमारा फोर्स जो हम यहां पे क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट करेंगे, और हमारा D W that is work done by force हम निकाल सकते हैं। यहां पे कितना मिलेगा, D W is equals to force की वैल्यू कितनी मिली, P I minus PO multiplied by four pi R square multiplied by क्या हो गया, डेल्टा आर।
ये तो दूसरा वर्क डन भी बन गया है, जिसे इक्वेशन नंबर बी हो गया ना expression. ए को बी को कंपेयर कर लीजिए और excess pressure तो आ गया expression में, excess pressure की वैल्यू निकाल लीजिए। क्या किया समझ में आ गया? रुको पानी पीता हूं यार, बहुत ज्यादा बहुत टाइम से बड़बड़ कर रहा हूं मैं, देख लीजिए बस एक ही सेकंड लगेगा मुझे पानी पीने में। हम्म, आ गया समझ में हमने क्या किया है? हमने दो वर्क डन निकाले बेटा, एक work done due to surface tension, ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट, यानी हम इसे ए पार्ट कहेंगे, और ये हमारा हो गया बी पार्ट। ए पार्ट में हमने work done due to surface tension निकाला, बी पार्ट में हमने work done due to force and displacement निकाला। हम यहाँ पे सीधे सीधे फ्रॉम ए एंड बी मैं दोनों को कर, क्या कर लूंगा, कंपेयर कर लूंगा कि बचता क्या है इसमें बस। तो from A and B D W दोनों सेम ही है, तो हम क्या लिख सकते हैं, P I minus P O multiplied by four pi R square multiplied by क्या हो गया, delta R is equals to T multiplied by eight pi R into क्या बन गया, डेल्टा आर बन गया। क्या क्या कैंसिल हो रहा है यहाँ पे, पाई पाई क्या हो गया, कैंसिल हो रहा है, जो कैंसिल हो रहा है देखिए जल्दी। चलिए P I minus P O छोड़ के सब उधर भेज ही दीजिए ताकि और भी आसानी हो जाए। P I minus P O is equals to eight T into eight pi R delta R upon क्या बन गया, four pi R square, four pi R square into delta R. क्या क्या उड़ गया, delta R delta R cancel, pi pi cancel, यानी जो बचा क्या बच रहा है, P I minus P O is equals to pi pi भी उड़ गया, फोर वन जार फोर, फोर टू जार एट, यानी बचा क्या बेटा सिर्फ टू टी अपॉन आर। ये हमारा final expression, this is expression for, for excess pressure inside liquid क्या बन गया, ड्रॉप। आखिर तक भी expression लिखेंगे, हो गया। तो मैंने इस बोर्ड पे बैठा दिया है, लेकिन ये ड्रॉप का expression है, bubble का नहीं है। bubble में थोड़ा चेंज होगा। bubble में क्यों चेंज होगा और क्या चेंज होगा देखिए। bubble का फिर से एक बार bubble को उठा लेते हैं। कहां पे गए हमारे bubble, एक मिनट, हाँ यहां पे मिल गए। देखिए ये bubble है, ड्रॉप वाटर का। ये जो bubble जा रहे हैं, इन bubble में दो सरफेसेस हैं। ड्रॉप में कितना सरफेस था, एक ही था, तो bubble के दो सरफेसेस हैं, तो इस फॉर्मूला को कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टू से। आ गया। तो ड्रॉप के लिए फॉर्मूला कितना आ गया, टू टी अपॉन आर, और bubble के लिए फॉर्मूला कितना आ जाएगा, फोर टी अपॉन आर। किसके लिए, फॉर excess pressure. ड्रॉप के बजाय कहां पे, bubble. क्यों bubble में फोर टी अपॉन आर आ गया? Because bubble हैज कितने सरफेसेस? टू सरफेसेस। आ रहा है समझ में? bubble कितने सरफेसेस का बना है? दो सरफेसेस का बना है, एक आउटसाइड एक इनसाइड। तो उस पर फोर्स कैसा लगेगा? पूरा ही लगेगा। आ रहा है समझ में हम क्या लिख रहे हैं? तो, तो ये हमारा पूरा expression हो गया। आपको क्या करना है, अब मैं आपका काम बताता हूं आपको करना क्या। आपको पूरा expression दो से तीन बार देखना है, एक बार पूरा देख लेना है, फिर लिखना है, फिर मुझे भेजना है, ड्रॉप का भी लिखना है, और आखिर में bubble के लिए दो सरफेसेस है और bubble का formula P I minus P O four T upon R होता है, ये भी आपको कैसा है लिखना है। आ रहा है समझ में आपको क्या करना है? तो बेटा जिनको नंबर चाहिए व्हाट्सएप पे पूछ, मुझे पूछिए कमेंट सेक्शन में। हमने बहुत सारी मेहनत आपके लिए की है, मैं पढ़ाता रहूंगा, आप भी कैसे रहे पढ़ते रहिए। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पढ़ते रहिए। थैंक यू बेटा। expression बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा। Thank you.